यह है जहाजपूर का मेवाड किला हम इस मेवाड किले की तरफ बढ़ रहे हैं तो मुझे समझाया गया है कि यह इतना पुराना है और यह अबंडन कर दिया गया है तो फ्रेंट्स चलिए आपको जहाजपूर के मेवाड किले की तरफ लेके जलता है जापकार नापकार दौकता है डिली डिली डर्गावाला तो कि इनमा राक हो दो कि अभाने लगें कि इनला कि अभर झाले कि अलाग यह लाई कि अभाने लगें कि बड़ से इधर मुनना जोगा वाला किले का रास्ता किसे है अगे रास्ता मिट्टी वाला है में आप ऐसा इधर कि वाला है वाला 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 है हुआ हुआ है कि आपको आज लेके आया हूं जहाजपूर के मेवाड किले में इस किले की खासियत यह है कि इसको आज से धाई हजार साल पहले संप्रती नाम के राजा जो कि अशोक के पुत्र थे उन्होंने बनवाया था नीव रखी थी इसकी पर ये उसके बाद अबंडन कर दिया गया छोड़ दिया गया फिर इसका रिनोवेशन जो है महाराना कुम्भा ने करवाया था अब यह वापस अबंड कर दी गई है थोड़ा बढ़िया कर दिया गया चलिए अंदर चलके देखते हैं कि अंदर भी कोई डवलाप्मेंट या रिनोवेशन किये हैं या सिरफ बस बहार ही किया हूँ आज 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 दर्का वाला यह अभी भी लोग आते हैं नीचे मुस्लिम लोग ज्यादा रहते हैं तो शायद वो बहुत आते होंगे चलिए आपको लेके चलते हैं इस रास्ते से 15 संचुरी के बाद इसका रिनोवेशन नहीं हुआ है तो यह बहुत कच्चा लग रहा है बहुत कमजोर है बहुत ध्यान से चलना पड़ेगा हमको और कोई गार्ड नहीं है कुछ नहीं है इतनी पुरानी और खूबसूरत चीजों का जो देखबाल गौर्मेंट की रिस्पॉंसिबिलिटी होती है तो मुझे लगता होनी ही चाहिए तो यहां की दरगा है यहां चादर वगरा चड़ा रखी है इसका मैंतलब यहां आते रहते हैं और आगे रास्ता है देखते हैं मैं यहां पर बावडी बताई थी एक छोटी सी यहां पर बावडी है इसमें पानी सूख गया है थोड़ा सा पानी है देख सेकते हैं आप वहां पर भी एक मचा रहे हैं आगे चलते हैं रास्ता साफ है और मैं कहीं जूतों के निशान भी देख रहा है इसका मतलब यहां लोग आते रहते हैं आप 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 इस फ्रेंड्स ही जो आप देख रहे हैं यह है जहाजपूर का मेवाड किला हम इसमें वाड किले की तरफ बढ़ रहे हैं तो मुझे समझाया गया कि यह इतना पुराना है और यह अबंडन कर दिया गया है कि इसको बहुत ध्यान से इसमें जाना है दिवारें कच्ची हैं अब हमें अंदर जाके पता चलेगा कि इसकी एक्जेक्टली एंट्रेंस कहां से है यह आउडर वाल होगी यह सी ओर वाल है मैं आपको कुछ चीजें दिखा देता हूँ आउडर वाल में यहां काटे पड़ें इसलिए मैं आगे जानाहीं पा रहा हूँ मैं आपको आगे से जाके दिखाता हूँ साइट से और्टरवाल में क्या क्या चीज़ें इंपोर्टन्ट होती है अब जैसे ये एक स्टेज जैसी बने हुई है तो यहाँ पर छोटी तोपे रखी जाती होंगी यहाँ ताकि आप यहाँ से जो है तोप के गोले नीचे वार कर सकें ये एरियाज होते हैं जहां से जहां पर बंदू के रखी जाती है और गरम तेल भी नीचे फैका जाता है और देखने के भी काम आता है ये कि नीचे से कोई उपर तो नीचे चड़ रहा दिवार की चड़ाई देखिए आप अच्छी है ये और ये काफी पुरानी और बिहड जैसी हो चुकी है मतलब दिवार और आगे पूरा ये पहाडी से घिरी हुई है पूरा गहराई है तो उपर चड़ने में किसी को भी तकलीफ होगी ये दिवार की हाइट देख सकते हैं और नीचे फिर ये पूरी पहारी है तो पहारी से इतनी उचाई पहाँ है अब सामने किला है किले की एंटरन्स यहां नहीं है चले आपको एंटरन्स से लेके चलते हैं पर दिखाते हैं ये देख सकते हैं आप पया ये एक ऐसी जगह जहां उपर आप तोप लगा सकते हैं और हाइट होगी तो हाइट से आप दूर तक देख सकते हैं कि कौन-कौन आ रहा है कहां से अटेक हो रहा है और इस इस लैक यह बैटने की जगह है चारो तरफ से So security guards वोगे रहा है, यहाँ पे रहते होंगे So this is the entrance यह entrance है यहाँ से है इसकी entrance ठीक है चलिए entrance में गुषते है gate size थोड़ा सा छोटा है first gate So जो first gate होता है उसके दोनों sides में security guards के लिए rooms होते है obviously इसके बाद यह वाल कवर्ड रहती है इसके बाद यह वाल कवर्ड रहती है यह मंदिर हो सकता है यह मंदिर है सामने शिवलिंग है मैं शूस खूल के अंदर जाके आपको मंदिर के दर्शन भी करवा देता हूँ यह मंदिर के लिए जाद सकता है परिक्रमा है, तो यहां मिट्विटी जादा है, मैंने भी सोप से नहीं पारे हैं अपनी बैट्स बेट्स बेट्स यहां पर, यह सेकंड एंट्रेंस है, जो बिगर एंट्रेंस होगी वहां से, पूरी तरह से जैसे तहस नहीं सो रखाई है अकिला, और मतलब बिल्कुल ध्यान नहीं है, गवर्मेंट अपनी चीज़ों को सायद सोच नहीं पाती है कि हर जगह से, यह इंकम स्कॉर्स भी बन सक पर है, एक और मंदिर है, हर जगह मंदिर है यहां पर, ओके, यह एक और चोटा सा कुआ है, बावरी कहते हैं इसको, राजिस्तानी में, सुपानी स्टोर किया जाता होगा, नीचे सीडियस से उतरने की जगह भी है, आईए, नीचे उतर के देखते हैं, कहां तक उतर सकते हैं, पाने क्लीन है, इसकि वेरे मिदाना लगोना, यह रूम्स वगरा होंगे, कि उतर हैं, अचैं के तर बोटैंगे, नीचे जटे, नीचेय बंढगे हैं,